नमस्कार, जय हिंद मित्रों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल bheema chitra पर। मैं हूं भीम प्रजापति। तो आज इस चैनल पर आपके लिए एक बड़ी अपडेट लेकर आया हूं जो आपके लिए बहुत ही खुशखबरी है, बहुत ही अच्छी खबर है, स्पेशल रूप से उन बच्चों के लिए जिन्होंने अपना काउंसलिंग करा के ऑलरेडी घर बैठ गए हैं और परेशान हैं कि वैकेंसी कब शुरू होगी। तो कोर्ट ने उनके लिए एक बहुत बड़ी राहत दी है और अब उनके लिए बहुत ही खुशी की बात है, यानी कि जो ये वैकेंसी थी उस पे से स्टे हटने का आदेश आ गया है। फिलहाल आइए देखते हैं पूरा ब्यौरा क्या है। पूरा ब्यौरा की जानकारी के लिए आपको इस वीडियो को अंत तक देखने की ज़रूरत है, यानी कि वीडियो के अंत तक बने रहने की ज़रूरत है। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं और इस वीडियो में क्या है पूरा ब्यौरा हम आपको बताते हैं, बस बने रहिए वीडियो के अंत तक। जैसे कि आप देख पा रहे हैं कि आपके सामने डेस्कटॉप पर जो है इलाहाबाद हाई कोर्ट यानी कि लखनऊ बेंच जो है यूपी प्राइमरी स्कूल में जो उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती थी उनमें से उस मामले में डबल बेंच जो सिंगल बेंच का फैसले पर रोक लगा था उस पर जो है हाई कोर्ट की डबल बेंच निर्देशित जो है किया है कि 9 जून के सुप्रीम कोर्ट के फैसले के मुताबिक आगे की कार्रवाई की जाए। बता दें कि इसमें जो है पहले हाई कोर्ट सिंगल बेंच ने अपने फैसले में शिक्षक भर्ती प्रक्रिया पर रोक लगा दी थी और अब हाई कोर्ट इस फैसले से योगी सरकार को बड़ी राहत मिली है, यानी कि वैकेंसी जो है आगे बढ़ने के आदेश दिए हैं। चलिए और भी जानते हैं इस प्रक्रिया के बारे में आगे क्या है। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं जस्टिस पी के जायसवाल ने और जस्टिस डी के सिंह ने डिवीज़न बेंच के ये नए फैसले सुनाए हैं। वो नए फैसले क्या हैं मित्रों? हाई कोर्ट की लखनऊ बेंच ने योगी सरकार की तीन स्पेशल अपील पर आज निर्देश सुनाते हुए एकल बेंच पीठ के तीन जून के आदेश को स्टे कर दिया। इसका मतलब ये हुआ कि अब सरकार सुप्रीम कोर्ट के 9 जून के आदेश, आदेश के अनुसार जो करीब सैंतीस हज़ार पदों पर रोक लगी थी वो जो है शेष बचे पदों पर भर्ती प्रक्रिया आगे बढ़ाने में स्वतंत्र है, यानी कि सैंतीस हज़ार पदों को छोड़कर जो सरकार है आ, आगे अपनी वैकेंसी पर जो है प्रक्रिया कर सकती है, यानी कि स्टे पर रोक लग चुकी है। तो ये आप लोगों के लिए बहुत बड़ी खबर थी, हमने सोचा आपके लिए ये जल्दी से जल्दी पहुंचाया जाए ताकि जो भाई, जो बहन, जो बच्चे इस सदमे को रिकर, रिकवर नहीं कर पा रहे हैं, परेशान हैं, तो उनके लिए बहुत बड़ी राहत है। और आगे भी जानते हैं क्या है ब्यौरा। उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती के स्टे हटा, कोर्ट ने कहा कि चयन प्रक्रिया जारी रखने के लिए स्वतंत्र है सरकार, तो फिलहाल मॉडिफिकेशन में जाएगी, इससे राहत मिलते ही भर्ती शुरू हो जाएगी। उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती मामले में जो है इलाहाबाद हाई कोर्ट की लखनऊ खंडपीठ के डबल बेंच ने बड़ी राहत दी है। कोर्ट ने सरकार को निर्देशित किया है कि वह सुप्रीम कोर्ट के 9 जून के आदेश के क्रम अनुसार नोटिस जारी करे और उसने कहा कि स्पेशल अपील पर अपना जवाब दाखिल करे। तो ये सब ब्यौरा था आज के वीडियो में। तो यानी कहने का मतलब है कि मित्रों, ये जो वैकेंसी है इसमें बड़ी राहत दी है कोर्ट ने और ये प्रक्रिया आगे शुरू करने की आदेश दी है। तो ये आज का पूरा ब्यौरा था और आइए देखते हैं और भी कि सुप्रीम कोर्ट ने सैंतीस हज़ार पर रोक रखे थे और उतने पद छोड़कर शेष पर सरकार चयन की प्रक्रिया आगे बढ़ाने के स्वतंत्र है, ऐसा कोर्ट बोल रही है। कोर्ट ने भर्ती परीक्षा में जैसे गंभीर सवाल उठाए थे वह किनारे हो गए और सरकार मॉडिफिकेशन में जा रही है। इससे राहत मिलते ही भर्ती शुरू हो जाएगी। तो दूसरी राहत अब प्रश्नों के मूल्यांकन पर नहीं होगा। सरकार कह चुकी है कि सुप्रीम कोर्ट में उसका पक्ष नहीं सुना गया है, इसलिए वह सुप्रीम कोर्ट अपील दाखिल कर शेष अदालत में अपना आदेश संशोधन कराने की अनुरोध करेगी। तो इस प्रकार ये था वीडियो। वीडियो आपको कैसा लगा, यानी कि इसमें जानकारी आपको कैसी लगी, अपनी राय ज़रूर दें कमेंट के माध्यम से। हम आपके लिए पल पल का अपडेट पहुंचाते रहेंगे। फिलहाल आज के लिए इतना ही। नमस्कार, जय हिंद मित्रों। आप सभी मित्रों का दिन शुभ हो, आप अपने कार्य में सफल हों। इसी शुभ संकेत के साथ, इसी शुभकामना के साथ अपनी वाणी को विराम देता हूँ। नमस्कार, जय हिंद मित्रों। फिर मिलेंगे किसी और टॉपिक के साथ इसी चैनल पे। जय हिंद।